आदरनीय प्रधानमंत्री के नेत्रत्व में हमारा राश्ट्र स्वास्थ सेवाओं में महत्वपूर्ण विकास देख रहा है। पिछले कुछ वर्षों में स्वास्थ सेवाओं तक पहुँच बहतर बनाने, गुणवत्ता को सुधारने और स्वास्थ सेवाओं पर व्यक्ति के निजी व्याय को कम करने के अनेक उपाय किये गए हैं। बिते नव वर्षों में भारत में भी स्वास्थ सेवाओं को लेकर बहुत इमानदारी से, बहुत कुछलता से कारे करने का प्रयास किया गया है। स्वास्थिक शेत्र में हो रहे अभूतपूर्वकारियों में से एक है राष्ट्रिय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन। सिकल सेल एनीमिया एक आनुवांशिक रक्त रोग है, जिसके लिए आजीवन प्रबंधन की आविश्यक्ता होती है। इससे ग्रस्थ व्यक्ति को जीवन भर कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। बच्चों में मृत्युदर बढ़ने का सिकल सेल रोग भी एक प्रमुक कारण है। सिकल सेल के रोगी दो प्रकार के होते हैं, सिकल सेल वाहक और सिकल सेल रोगी। सिकल सेल वाहत में गंभीर लक्षन नहीं होते पर यह विकार को अगली पीड़ी में बढ़ाते हैं सिकल सेल रोग गंभीर विशय है तथा इससे आदिवासी बाहुल्य जिले के लोग ज़ाधा प्रभावित है जन जाती या आबादी में इस विशय की जागरुकता की कमी होने के कारण सिकल सेल के लक्षनों का देर से पता चलता है इसलिए पीड़ी दर पीड़ी इस रोग का निरंतर प्रसार होता रहता है माननिय प्रधानमंत्री जी के मार्क दर्शन में गुजरात एवं मध्यप्रदेश राज्जियों में सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन के लिए प्रोजेक्ट्स चलाए जा चुके हैं इनमें सफल परिणामों से इस विशय की गंभीरता को समझने में मदद मिली है अब उनके नित्रित्व में इस मिशन को देश भर में लागू करने का निर्ने लिया गया है इसलिए वर्ष 2023 से 24 के केंद्रिय बजट में सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन की घोशना की गई यह मिशन बहु आयामी जागरुकता प्रयासों तथा युनिवर्सल स्क्रीनिंग के माध्यम से आदिवासी नागरिकों को स्वस्थ, पीडा मुक्त और लंबा जीवन देने में कारगर साबित होगा भारत सरकार द्वारा इस मिशन को समूझी सरकार के द्रिष्टिकोंड से चलाने का निर्ने लिया गया है सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन के अंतरगत आयुश्मान भारत हेल्थ आन वेलनेस के इंद्रों तथा अभियान शिविरों में शून्य से 40 वर्ष की आयू के सभी नागरिकों की स्क्रीनिंग मिशन मोड पर की जाएगी ताकि वर्ष 2025 से 26 तक 17 प्रभावित राजियों के लगभग 7 करोड लोगों की जाच की जा सके प्रत्य एक स्क्रीन किये गए व्यक्ति को उनका स्टेटस बताने तथा जेनेटिक काउंसलिंग हे तू काला कोड़िट कार्ड भी दिया जाएगा महिला एवं पुरुष द्वारा कार्ड मिलान करने पर उनके भावी बच्चे में सिकल सेल एनिमिया होने की संभावना का तुरंथ पता चल जाएगा यदि इसकार्ड का मिलान विवाह पूर्व किया जाए तो सिकल सेल रोग के प्रसार को रोकने और उसके उन्मूलन में अविश्वसनिय मदद मिलेगी अभियान के अपेक्शित परिणाम पाने के लिए सिकल सेल रोग प्रबंधन में तीन प्रकार की समावेशी रणनीती का इस्तमाल किया जाएगा भारत सरकार द्वारा सिकल सेल रोगियों और उनके परिवार जनों को आश्वस्त करने और जन्चेतना के लिए सामुदायक स्तर पर जागरुकता भी फैलाई जाएगी आज मानिया प्रधान मंत्री जी के करकम लूद्वारा राश्ट्रिय सिकल सेल एनिमिया उन्मूलन मिशन का शुभारंभ किया जा रहा है साथ ही नवनिर्मित सिकल सेल पोर्टल, मिशन प्रबंधन मार्ग दर्शिका, व्यापक प्रचार प्रसार सामगरी एवं प्रशिक्षन सामगरी का भी विमोचन किया जा रहा है प्रभावित राजियों के हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स, एकलाव्य विद्याले तथा मेडिकल कॉलिग सहित 50,000 से जादा स्थानों पर लोग इस विमोचन मी ऑनलाइन हिस्सा ले रहे हैं आईए हम सब मिलकर सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन को एक जन आंदोलन बनाने में योगदान दें और भारत को सिकल सेल के नए मामलों से मुक्त कराने में सफलता दिलाए